प्रिय विद्यार्थियों, आज का पाठ कक्षा दस हिंदी के सूरदास द्वारा रचित पद संख्या नौ की व्याख्या पर आधारित है। इसमें ऊधौ जाहु तुमहि हम जाने, इस पाठ की संदर्भ सहित व्याख्या बताने चल रहे हैं। जैसे कि आपको मालूम है कि संदर्भ सब में वही लिखा जाता है। प्रस्तुत पद्यांश ये हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी काव्य खंड के सूरदास द्वारा रचित पद से लिया गया है। ये रचना सूरसागर से ली गई है। अब इसके बाद प्रसंग, जैसे इसमें बताया गया है कि इसमें ऊधौ जाहु तुमहि हम जाने, इसमें ब्रज की स्त्रियां उद्धव के द्वारा दिए गए निर्गुण ब्रह्म के प्रस्ताव को स्वीकार नहीं करती और उन्हें वापस लौट जाने के लिए कहती हैं और अपने आप को निराकार ब्रह्म की आराधना में असमर्थ बताती हैं। अब आइए इसका व्याख्या देखते हैं। व्याख्या से पहले कठिन शब्द देखते हैं कुछ। जैसे यहाँ पर हिया, हिया माने यहाँ के लिए, नहीं पठियो, और ठीक है, जैसे एक यहाँ पर होता है जोग, योग का अर्थ होता है योग साधना से, लजाने लज्जा नहीं आई। एक शब्द है अयाने, अयाने माने अज्ञानी, अज्ञानी व्यक्ति की तरह। सयाने, सयाने माने विवेकशील। मस्ट करो पहचाने, मस्ट करना माने शांत हो जाना, चुप हो जाइए। और उसके बाद अगला है बूझत बात निदाने, निदाने माने होता है निदाने, अंतिम बार। अब आइए इसकी व्याख्या देखते हैं। ब्रज की गोपिकाएं उद्धव जी से कहती हैं कि हे उद्धव जी, ऊधौ जाहु तुमहि हम जाने, हे उद्धव जी आप जिस मार्ग से आए हैं उसी मार्ग पर लौट जाइए, क्योंकि हम आपको भली भांति जान गए हैं। ऊधौ जाहु तुमहि हम जाने, हे उद्धव जी आप जिस मार्ग से आए हैं उसी मार्ग से लौट जाइए, क्योंकि हम आपको जान गए हैं। श्याम तुम्हें या कौ नहीं पठियो। ब्रज की गोपिकाएं कहती हैं कि कृष्ण ने, श्री कृष्ण ने तुम्हें यहाँ के लिए भेजा ही नहीं है। तुम हो बीच भुलाने, आप बीच मार्ग में भूल करके यहाँ आ गए हैं, यानी आपको कहीं और जाना था। श्याम तुम्हें यहाँ कौन नहीं पठियो, तुम हो बीच भुलाने। कृष्ण जी ने तुम्हें यहाँ के लिए भेजा ही नहीं है, बल्कि तुम मार्ग भूल करके यहाँ आ गए हो। ब्रज नारिन सौ जोग कहत हो, ब्रज की स्त्रियों से, ब्रज की स्त्रियों से योग साधना करने के लिए आप कहते हैं।
बात कहत न लजाने, ऐसी बातें करते हुए आपको लज्जा नहीं आई। अब देखिए योग साधना का अर्थ क्या है, इसके आगे वाली पंक्ति में स्पष्ट हो जाएगा। यहाँ इतना ही अर्थ देखते हैं कि ब्रज नारिन सो जोग कहत हो, बात कहत न लजाने। ब्रज की स्त्रियों से आप योग साधना करने के लिए कहते हैं, ऐसी बातें करते हुए आपको लज्जा नहीं आई। बड़े लोक न विवेक, लोग न विवेक तुम्हारे। गोपिकाएं कहती हैं कि हे उद्धव जी, आप बड़े लोग हैं, बड़े ज्ञानी व्यक्ति हैं, न विवेक तुम्हारे, लेकिन आपकी बातों को सुनने से ऐसा लगता है कि आपके अंदर का सारा विवेक शून्य हो चुका है। बड़े लोग न विवेक तुम्हारे, आप ज्ञानी व्यक्ति हैं, लेकिन आपकी बातों को सुनने से ऐसा लगता है कि आपका विवेक इस समय शून्य हो गया है। ऐसे भय अयाने, अयाने माने इस प्रकार एक अज्ञानी व्यक्ति की तरह आप बातें कर रहे हैं। हम सो कही लई हम सही के, आपने हमसे तो कह दिया, हमने किसी प्रकार इसे सहन ही सहन कर लिया। जिय गुण लेहु सयाने, लेकिन जिय गुण लेहु, जिय माने मन में, गुण लेहु माने विचार करो, सयाने, सयाने हे ज्ञानी व्यक्ति, हे ज्ञानी व्यक्ति आप ही मन में विचार करिए। आपने हमसे कहा, हमने किसी प्रकार इसे सहन कर लिया, जिय गुण लेहु सयाने, लेकिन हे सयाने व्यक्ति, हे ज्ञानी व्यक्ति, आप अपने मन में विचार करिए। कहाँ अबला, कहाँ हम अबला स्त्रियां हैं। अबला, अबला का अर्थ बलहीन लेकिन लज्जाशील, कुलीन। कहाँ हम लज्जाशील कुलीन सब भी स्त्रियां हैं। कहाँ दशा दिगंबर, और कहाँ उस दिगंबर, दिगंबर शब्द आया हुआ है निर्गुण ब्रह्म के लिए। ये दिगंबर, दिक धन अंबर, दिक माने दिशाएं ही, अंबर जिसका वस्त्र है, दिक धन अंबर दिगंबर, दिशाएं ही जिसका वस्त्र है, अर्थात उसका अपना कोई वस्त्र नहीं है, वह बिना वस्त्र के है, निर्वस्त्र नग्न। गोपिकाएं कहती हैं कि हे उद्धव जी, कहाँ हम कुलीन सभ्य लज्जाशील स्त्रियां हैं और कहाँ वह दिगंबर, अर्थात बिना वस्त्र का ईश्वर, नग्न ईश्वर, आप उसकी आराधना करने के लिए कहते हैं। मष्ट करो पहचाने, मष्ट माने होता है मष्ट करो, आप शांत हो जाइए, पहचाने उसकी पहचान बताने में।
या उसकी पहचान बताने से अच्छा यही है कि इस समय आप मौन हो जाइए, शांत हो जाइए। गोपिकाएं कहती हैं, कहाँ हम अबला स्त्रियां, कहाँ वह दिगंबर स्थिति, दिगंबर ब्रह्म की स्थिति, निर्गुण निराकार ब्रह्म की स्थिति, जिसका अपना वस्त्र नहीं है, निर्वस्त्र। मस्ट करो पहचाने, उसकी पहचान बताने से अच्छा यही है कि आप मौन धारण कर लीजिए। साच कहो तुमको अपनी सौ, उद्धव जी सत्य कहना, हम अप, आपकी शपथ दिलाकर पूछते हैं। अब बूझत बात निदाने, हम आपसे अंतिम स्पष्ट बात पूछते हैं। सूर श्याम जब तुम्हें पठायो, Surdas जी कहते हैं कि गोपिकाओं का यह पूछना है कि जब श्री कृष्ण आपको यहाँ के लिए भेजने लगे तब नए कहूँ मुस्काने, थोड़ा मुस्कुरा कर तो नहीं भेजा था। मुस्कुरा कर भेजने का मतलब आपसे परिहास किया था, मजाक किया था, और आप उस मजाक को सही समझकर यहाँ चले आए और हम ब्रज की कुलीन स्त्रियों को, लज्जाशील स्त्रियों को निराकार ब्रह्म की आराधना करने का संदेश सुना रहे हैं। आपका यह संदेश सुनाना हमारे लिए व्यर्थ है, इसलिए बेहतर यही होगा आप मौन हो जाइए। ये इसकी व्याख्या हुई। अब आगे देखते हैं इसका काव्य सौंदर्य, जिसे रस, रस इसमें वियोग श्रृंगार, अलंकार, अलंकार इसमें अनुप्रास अलंकार का स्पष्ट प्रयोग किया गया है। अनुप्रास अलंकार जिसे सूर श्याम, सा शब्द दो बार आया हुआ है, सूर श्याम जब तुम्हें पठायो, यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। और छंद, छंद पद गेय पद है, ये इसका काव्य सौंदर्य हो जाता है। रस, ये श्रृंगार रस, वियोग श्रृंगार, अलंकार अनुप्रास अलंकार, छंद पद गेय पद, भाषा ब्रजभाला भाषा ब्रजभाषा, शैली मुक्तक काव्य शैली। अब इसके प्रश्न भी इस प्रकार बन सकते हैं कि उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, उपर्युक्त गद्यांश का प्रसंग लिखिए, या इसकी अलंकार योजना पर प्रकाश डालिए। अलंकार योजना का मतलब कौन सा अलंकार है, अनुप्रास अलंकार। और एक प्रश्न ऐसे दे सकते हैं कि गोपिकाएं जो है उद्धव जी से किस बात के लिए मना करती हैं, तो गोपिकाएं उद्धव जी से निर्गुण ब्रह्म की आराधना करने से मना करती हैं। इस प्रकार से इसकी व्याख्या स्पष्ट हो जाती है।